Roto and Paint Academy YouTube channel में आपका स्वागत है। ये है मॉड्यूल थ्री और इसमें मैं de-aging के बारे में बता रहा था। तो लास्ट क्लास में हमने इतना कुछ कर लिया था और हमने लास्ट क्लास में Roto भी कर लिया था इसका, ठीक है। तो अगर आप Roto से देखोगे तो कुछ इस तरीके का Roto आपको दिख जाएगा। सिलाउट से न्यूक में कैसे Roto लाते हैं वो भी मैं बता चुका था और न्यूक में प्लेनर tracker के थ्रू कैसे Roto करते हैं वो भी मैं बता चुका था। तो इस क्लास में अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला हम क्या काम करेंगे, ये जो लेडी दिख रही है ना, इसका जो भी ओवरऑल skin है ना, उसको थोड़ा सा हर जगह पे थोड़ा बहुत स्मूथनिंग करेंगे, एक ओवरऑल स्मूथनिंग, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले तो फोरहेड वाले एरिया पे जाएंगे और देखेंगे कि हमें कितना स्मूथिंग स्मूथ आउट करना है, ठीक है। तो इसमें हम रिंकल्स नहीं हटाने वाले, ये जो छोटे छोटे ये दाग से दिख रहे हैं ना, छोटे छोटे, उनको सिर्फ ट्रीट करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे कर लेंगे टू। इससे क्या होगा, हम दो सेटिंग्स खोल पाएंगे एक साथ, ठीक है। ऊपर में टेक्सचर है, नीचे में ये है। तो मैं फिलहाल इसको रीसेट कर लेता हूँ, दोनों को शुरू से शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो मैं इसको जीरो कर लेता हूँ, इसको जीरो कर लेता हूँ, ओके। लेट्स इसको थोड़ा ब्लर करते हैं। थोड़ा ब्लर करेंगे तो देखो हल्का ब्लर हुआ। अब टेक्सचर को थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो ऐसा दिख रहा है, ठीक है। थोड़ा मैं और ब्लर करता हूँ और इतना ब्लर आई थिंक सही रहेगा, और थोड़ा टेक्सचर ऐसा लेके आ जाते हैं। चेक करते हैं वन टू करके, देखो अभी भी यहाँ पे ये हाईलाइट्स ना काफी धब्बे धब्बे जैसे दिख रहे हैं, ठीक है। तो मैं वापस से ऐसा लेके आता हूँ टेक्सचर, अभी भी ये हाईलाइट्स कम नहीं हुए, फ्लैट नहीं हुए, ठीक है। तो मैं ब्लर थोड़ा और, और बढ़ाऊंगा तो देखो ये हाईलाइट्स जो है ना, व्हाइट वाले हाईलाइट्स, ये हमारे फ्लैट होने स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। अब ये स्टार्ट हो गए हैं। अब इनको दोनों को स्प्लिट कर लेते हैं और चेक करते हैं कि किनको कम ज्यादा करने से क्या होगा, ठीक है। इसको मैं कम कर रहा हूं तो मुझे कुछ ज्यादा खास फर्क नहीं दिख रहा है, तो मैं कंट्रोल जेड करता हूं, ठीक है। नीचे वाला पे देखते हैं, ठीक है। मैं विड्थ कम करता हूं, यहाँ पे हम लोग साफ साफ देख सकते हैं ये जो वेन्स दिख रहे हैं ना, ऐसे लंबे वाले वेन्स, वो हमारे कम ज्यादा हो रहे हैं, ठीक है। तो मुझे अगर मैं पूरा जीरो कर देता हूं तो क्या फर्क पड़ता है, और कंट्रोल जेड मैं करता हूं वापस से तो कित क्या फर्क पड़ता है। इसको अगर कंपेयर करेंगे तो देखो मैं जीरो करता हूं, जीरो तो ये वेन्स पूरे आ गए, वापस से ट्वेंटी एट करता हूं तो ये वेन्स गायब हो गए, ठीक है। तो हमें थोड़ा ये कम चाहिए, लाइक फोर्टीन फिफ्टीन में डालता हूं तो ये, अब मैं वन टू करके कंपेयर करता हूं तो देखो यहाँ पे जो टेक्सचर थे वो भी रह गए, यहाँ पे थोड़े बहुत हाईलाइट्स भी रह गए, और मेरे हिसाब से ये मेरे को ठीक लग रहा है, ठीक है। तो अब इसमें हम लोग अपना Roto डाल देते हैं। Roto के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे हमने जो ओवरऑल Roto कर रखा था उसमें से यहाँ पे देखो सबका मैंने नेमिंग कर रखा है, कौन कौन सा है, ठीक है। तो ये नेमिंग कर, करने से फायदा क्या होगा कि मुझे समझ में आएगा ना कि कौन क्या है, तो मैं कर लूंगा इजीली। अब देखो हमें ये फॉरहेड चाहिए तो फॉरहेड ये वाला है, तो मैं इसको सिंपली कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, एक Roto नोड लेके, सॉरी Roto नोड लेना है, Roto नोड लेके और यहाँ पे मैं इसमें पेस्ट कर देता हूँ। तो इसमें हमारा सिर्फ फॉरहेड का लेयर आ गया। अब ये फॉरहेड का लेयर इसमें डाल देते हैं। तो देखो वन टू करने पे अब हमारे सिर्फ फॉरहेड पे काम हो रहा है। देखो इसमें बहुत सारे की लगे हुए हैं, ठीक है। मैं किसी एक की पे जाके अगर इसमें फेदर डाल देता हूँ इस तरीके से, तो देखो नेक्स्ट फ्रेम पे ये वापस से रीसेट हो जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है ना, मल्टी फ्रेम ऑन करके यहाँ पे फेदर डालेंगे। मल्टी फ्रेम ऑन करने के लिए यहाँ से आप ऑन कर दो, उसके बाद सेलेक्ट करके फेदर डाल लो जितना चाहिए आपको। मुझे चाहिए इस हिसाब से इतना, और आईब्रो पे डिस्टर्ब बिल्कुल नहीं चाहिए तो आईब्रो पे मैं छोड़ देता हूँ। एंड देखो ये हो गया, आईब्रो को थोड़ा साइड ही कर देंगे। यहाँ पे मैं इसको ऊपर कर लेता हूँ और इस तरीके से हो गया, ठीक है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ज़्यादा दे देता हूँ, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा देने में। नाउ लेट्स सी, काफ़ी सही लग रहा है। मैं वापस से मल्टी फ्रेम ऑफ कर देता हूँ। देखो अगर डिफरेंट फ्रेम पे भी जाएंगे तो हमारा ये प्रॉपर दिख रहा है। थोड़ा अगर ये बाहर जा रहा है तो एडजस्ट कर सकते हो आप, ठीक है, अलग अलग फ्रेम्स पे जहाँ जहाँ पे हमारा की लगा हुआ है, ठीक है। फिलहाल मैं इतना रहने देता हूँ मेरे हिसाब से। ये फोरहेड हल्का फुल्का स्मूथन हो गया, ठीक है। वन टू मैं करके दिखाता हूँ। तो पहला काम हमारा यही रहेगा, हर जगह पे पहले थोड़ा बहुत स्मूथ कर लेते हैं skin को, ठीक है। तो पहला तो ये हमारा फोरहेड स्मूथनेस हो गया। अब फोरहेड रिंकल जो है ना, ये रिंकल हम लोग हटा रहे हैं, ये सब बाद में करेंगे, ठीक है। ये अभी अपने को जरूरत नहीं है, तो मैं इसको फिलहाल साइड कर देता हूँ। ये डॉट मैं इसके अंदर डाल दूंगा ना, तो ये कहीं भी ऐसे लेके जाऊंगा तो हो जाएगा, ठीक है। दूसरा काम, हम इसी को पूरा कॉपी करते हैं, कंट्रोल सी, नीचे में करते हैं कंट्रोल भी, ठीक है। और यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं, अभी हम लोग बाद में नाम चेंज करेंगे, पहले देख लेते हैं कौन से एरिया पे हम लोग काम करने वाले हैं। ऐसे अब मैं यहाँ से करता हूँ वन, यहाँ से करता हूँ टू, देखो उस पर डबल डबल काम कर रहा है, इस वजह से गड़बड़ कर दे रहा है, तो ठीक है ये Roto में डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इसमें भी देखो इस, इस वाले Roto में इनकी अभी ज़रूरत नहीं थी, तो मैं फिलहाल इन दोनों को डिलीट कर देता हूँ। फिलहाल हम लोग यहाँ से देखते हैं, अभी देखो ये ओवरऑल काम कर रहा है क्योंकि इसमें कोई भी मास्क नहीं लगा हुआ है। तो हम लोग अभी डिसाइड करेंगे कि कौन सा एरिया के लिए हम लोग अभी स्मूथन करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं सोच रहा हूँ अब ये ये कर दिया तो अब बगल वाले एरिया, इस एरिया के लिए मैं करता हूँ, ठीक है। तो इस एरिया का हम लोग Roto देखेंगे कौन सा वाला, ये वाला देखो, ये हमारा एस आर आई लेयर, मैं इसको करता हूँ कॉपी, एक लेंगे Roto नोड ओ, ठीक है, यहाँ से मैं पेस्ट कर दूंगा इस वाले में। अब देखो ये हमारा आई के साथ आ गया, ठीक है। तो मैं फिलहाल आई पे अभी काम करना नहीं चाहता हूँ, तो मैं इसको ऐसा डिलीट कर देता हूँ इन दोनों एरिया को। अब देखते हैं यहाँ से टू, यहाँ से वन, ठीक है, और यहाँ से मैं ये मास्क इसमें कनेक्ट कर दूंगा।
आप लोगों को सेम जैसे जैसे मैं करता जा रहा हूँ ना, बस ऐसे ऐसे करते जाओ, आप लोग का काम इजी हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इस एरिया पे कितना हमें स्मूथनेस चाहिए नहीं चाहिए, उसके लिए हम लोग दोबारा से दोनों का सेटिंग्स खोल लेते हैं। मैं दोनों को ऐसे रीसेट कर देता हूँ और अपने हिसाब से फिर बाद में देखूंगा कितना चाहिए। अब मैं इसको फ्लैट करता हूँ। देखो यहाँ पे हाईलाइट्स नहीं है, हाईलाइट्स जहाँ पे देखो यहाँ पे हाईलाइट्स बहुत ज़्यादा थे और डार्क्स थे, दोनों थे, तो दोनों को ब्लेंड करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हमें ब्लर देना पड़ा था। इस वाले में हाईलाइट्स यहाँ पे नहीं है तो हमें ब्लर ज़्यादा नहीं करना पड़ा। अब वापस से डिटेल लेके आते हैं थोड़ा, अब चेक करते हैं। देखो वन टू वन टू थोड़ा मेरे को लगता है ब्लर और जाएगा, एंड now detail थोड़ा और लेके आते हैं। तो देखो ये वेंस तो नहीं जा रहे हैं वर्टिकल वाले वेंस, तो वर्टिकल वाले वेंस ले जाने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे दोनों का ये डबल कर लेता हूँ, ठीक है। दोनों में सब में पहले जीरो कर लेते हैं। वर्टिकल वेंस के लिए इसमें ट्वेंटी में डालता हूँ और इसमें मैं ट्वेंटी डालता हूँ। अब देखो ये वर्टिकल वेंस थोड़े से चले गए यहाँ के, देखो देख सकते हो इस तरीके से। अब देखो मेरे को उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आ रहा है, मेरे को लगता है कुछ और थोड़ा बहुत करना पड़ेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। तो मैं सोचता हूँ कि यहाँ पे कुछ और चेंजेस करते हैं। मैं सबको जीरो करता हूँ, ठीक है, सिर्फ इससे काम करते हैं हम लोग। नॉर्मल वैल्यू जो भी रहता है ना, यहाँ पे मैं टू कर लेता हूँ और कितना ब्लर करना है कितना वापस लाना है, ये देखो ये कुछ ज़्यादा ही हो गया, इतना भी ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे आप साफ देख सकते हो कि ये जो हमारा Roto है ना, उसका ये लाइन यहाँ पे ऐसे आ रहा है, तो उसको हम लोग ब्लर कर लेंगे। फिलहाल मैं इसको चेक करता हूँ कितना करना है। आम, थोड़ा सा टेक्सचर और बैक लेके आऊँ, ये मुझे ठीक लग रहा है। देखो हल्का सा, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं हुआ है, ये हल्का सा चेंज हो रहा है और ये मुझे skin का टेक्सचर ठीक लग रहा है। फिलहाल इसके ब्लर पे, Roto पे एक ब्लर दे देते हैं और यहाँ से इसका ब्लर का वैल्यू देखो, यहाँ पे ध्यान दोगे आप ये वाला एरिया पे, तो देखो इसका Roto जो है ना स्मूथन हो गया। अब मुझे ये ठीक लग रहा है, तो यही ब्लर ना मैं ऊपर भी डाल देता हूँ, यहाँ पे भी हमें ब्लर की एक ज़रूरत थी, ठीक है। अब देखो इतना हमारा वन हम लोग कहाँ से करते हैं, यहाँ से वन करते हैं। अब देखो हमें बार बार वन टू करने के लिए प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं इसका एक ऐसा सेटअप बना लेता हूँ, ठीक है, ताकि मैं वन टू करने के लिए डायरेक्ट यहीं से ऐसे इसको भी नीचे लेते जाऊँ, यहाँ से वन यहाँ से टू, ठीक है, तो ये मेरे लिए ईजी होगा। तो देखो इतना एरिया हमारा थोड़ा सा स्मूथन हो गया। अब नीचे ये वाला एरिया को हम स्मूथ करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल इसका हम नाम दे देते हैं फॉरहेड नहीं है ना, ये है एस आर आई साइड, ठीक है, S R I side smoothness ऐसा मैंने दे दिया। आप देखो ये बहुत ज़्यादा बड़ा फॉन्ट था तो मैं इसको पूरा छोटा कर लेता हूँ फॉन्ट को। अब हमें ठीक से दिख रहा है, मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखो ये हमारा ये काम हो गया। अब नीचे वाले एरिया के लिए आते हैं तो फिर और भी चाहिए होंगे ऐसे ही, ठीक है। तो मैं इसी को पूरा कॉपी कर लेता हूँ, इसी को ऐसे पेस्ट कर लेता हूँ और नाउ इसको यहाँ से ऐसे कनेक्ट कर लेते हैं। वापस से यहाँ से देखेंगे और यहाँ से देखेंगे तो देखो इसी पे डबल डबल काम कर रहा है क्योंकि हमने Roto ये वाला डाल रखा है। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ इस वाले लेयर को और वापस से अपने इस, अब देखो इसको हम बुक मार्क करके रखेंगे ना, देखो बुक मार्क अभी है कि नहीं, जे मैं प्रेस करता हूँ तो देखो कैर करके मैंने इसको बुक मार्क कर रखा है। तो इस, इस वाले बुक मार्क को ना मैं हटा देता हूँ। उसको वापस से हटाने के लिए क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करके कंट्रोल शिफ्ट बी प्रेस करेंगे तो यह बुक मार्क में नहीं आएगा, ठीक है। हमें बुक मार्क करना है किसको, अपने ये वाले Roto को, फेस Roto को। तो हम लोग कंट्रोल शिफ्ट बी करते हैं। अब ये बुक मार्क हो गया। अब मैं यहाँ भी हूँ ना, जे प्रेस करूंगा, फेस Roto पे जाऊंगा, वापस यहाँ से आ जाएगा। अब हमें चाहिए ये वाला Roto, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी, ठीक है, या वापस यहाँ से जे प्रेस करता हूँ और यहाँ पे आता हूँ, वापस आ गया, ठीक है। इस वाले में मैं करूँगा पेस्ट, ये पेस्ट हो गया। इन सब की अभी ज़रूरत है कि नहीं, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। वन टू, ठीक है, इस पे भी काम कर रहा है तो चलने दो, रहने देते हैं उसको भी। अब यहाँ पे देखते हैं कितना वैल्यूज चेंज करना होगा। और देखो इन सब में ना थोड़ा फेदर देना चाहिए। इस वाले में मैंने फेदर दिया क्या, नहीं दिया, चलो ठीक है कोई बात नहीं। इस वाले में मुझे फेदर देने का मूड हो रहा है तो मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट करता हूँ एंड यहाँ पे जाके ई प्रेस करूंगा तो ये थोड़ा सा फेदर आ जाएगा। मैं फेदर थोड़ा अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ and now this is done, ठीक है। ये हो गया अपना फेदर का काम। अब देखते हैं वैल्यूज चेंज करने के लिए, तो मैं वापस यहाँ से कट करता हूँ एंड फ्लैटनेस टेक्सचर, ठीक है। अब यहाँ पे मैं फ्लैटनेस बढ़ाता हूँ। देखो यहाँ पे अब साफ आपको फ्लैटनेस दिख रहा है ना। अभी देखो ये सबसे ज्यादा जरूरी चीज है। यहाँ पे देखो बहुत ज्यादा आपको ये लग रहा है कि यहाँ थी कि यहाँ से ऐसे अंदर जाके ऐसे बाहर skin आ रहा है, लेकिन जैसे ही मैं फ्लैटनेस बढ़ाता हूँ ना, अभी देखो ये जो ऐसा लगता है ना कि skin उठा हुआ है या अंदर दबा हुआ है, वो चीज खत्म हो गया। अभी देखो मैं यहाँ से दिखाता हूँ, वन टू, देख रहे हो skin पूरा प्लेन जैसा हो गया है, उसमें पता नहीं चल रहा है कि skin कितना दबा हुआ है कितना उठा हुआ है। तो ये बहुत अच्छा काम कर रहा है यहाँ पे। मैं और भी देखता हूँ इसको कितना बढ़ा सकता हूँ, ठीक है। मैं कितना ज़्यादा फ्लैट कर सकता हूँ, मैं सोच रहा हूँ इतना फ्लैट कर दूँ, ठीक है। और टेक्सचर उसके बाद देखो वापस कितना लाना है वो हम लोग सोचेंगे। तो इसको हम लोग पूरा बहुत ज़्यादा कम नहीं करने वाला इसका, ठीक है, हल्का फुल्का कम करेंगे। तो इसमें ये वाले जो हमारे रिंकल्स दिख रहे हैं इन पे ध्यान नहीं देना है कि हमारे कितना वापस आ रहा है कितना वापस जा रहा है। हमें ये जो टेक्सचर है ना वाप यहाँ पे इन सब पे ध्यान देना है फिलहाल कि हमें वो मेंटेन ठीक से करके रखना है, क्योंकि हम लोग इसका सेपरेट Roto करके हम लोग इसको वापस से डाउन कर लेंगे, ठीक है। तो मुझे I think ये ठीक लग रहा है। देखो यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा खासा फ्लैट हो गया है और इस एरिया पे भी काफ़ी अच्छा खासा फ्लैट हो गया है, ये मुझे ठीक लग रहा है। तो मैं इसको इतना ही रहने देता हूँ और टेक्सचर I think थोड़ा सा और आएगा, ये मुझे ठीक लग रहा है। तो मैं इसको इतना पे रहने देता हूँ और ये ठीक है। अब देखो यहाँ पे थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा है, तो मैं क्या करता हूँ ना, इसका जो Roto है Roto को थोड़ा सा मल्टी फ्रेम ऑन करके ये थोड़ा अंदर कर देता हूँ। इसको हम लोग बाद में देख लेंगे, ठीक है। ये हमारा नाउ मल्टी फ्रेम ऑफ। अब देखते हैं वन टू से कंपेयर करेंगे तब ज़्यादा सही दिखेगा। देखो कहाँ कहाँ पे हम लोगों ने कितना चेंजेस किया है। अभी से देखो आप लोगों को फ़र्क दिखना स्टार्ट हो गया होगा कि क्या रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अब ये हमारा एस आर चीक है ना, तो हम इसका नाम देते हैं एस आर चीक स्मूथनेस, ठीक है, ये काफ़ी सही रहेगा। अब ये तो हो गया। अब वापस से हम लोग एक और लेते हैं, कंट्रोल भी कर, ओ सॉरी, कंट्रोल भी सी पहले कर लेते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल भी। इसमें का जो भी Roto पहले तो मैं वो डिलीट कर देता हूँ, डन। यहाँ से वन करते हैं, यहाँ से टू करते हैं। अब देखो इसमें कोई भी फर्क क्यों नहीं दिख रहा है, क्योंकि हमने Roto इसमें कनेक्ट कर रखा है ना, तो अभी कोई भी चेंजेस कहीं पे भी नहीं दिखे हैं, क्योंकि यहाँ पे Roto में कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो जो वो यहाँ पे है वही यहाँ से दिखेगा। तो अब इसमें Roto ड्रॉ करना है तो मैं प्रेस करता हूँ जे, हमारा फेस Roto पे आ गया। अब हमें कौन सा एरिया डालना है सोच रहे हैं, तो ये हमारा हो गया ना, तो हम लोग ये वाला एरिया डालते हैं, चिन वाला एरिया। तो नाउ चिन लेयर कॉपी करते हैं और वापस से जे हमारा अभी नीचे वाला चल रहा है, ओह सॉरी ये वाला चल रहा है, एंड इसमें हम लोग आके कर देते हैं पेस्ट। अब देखो यहाँ पे चेंजेस दिखने दिखेंगे आपको।
तो अब देखो ये वाला जो है हमारा चिन वाले में एरिया में आ गया, तो ये हमारा यहाँ का हाईलाइट कम हो गया। अब देखो यहाँ पे थोड़ा फेदर देने की जरूरत है, तो मैं पहले ही फेदर दे देता हूँ। यहाँ से ई प्रेस करेंगे और इसको एडजस्ट कर लेंगे अपने इसके हिसाब से। मेरे हिसाब से ये ठीक लग रहा है। वापस से इसको मैं कट करता हूँ, यहाँ से फ्लैटनेस और टेक्सचर दोनों ओपन करता हूँ एंड देखते हैं कि यहाँ पे देखो ये जो, जो भी ओल्ड लेडी होती है ना, उनका ये वाला थोड़ा पोर्शन अंदर की तरफ चला जाता है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा बहुत हाईलाइट्स आ जाते हैं, यहाँ पे शैडोज आ जाते हैं। तो देखो यहाँ पे इस वाले एरिया पे ना बहुत ज़्यादा वाइट हो रहा है, तो ये हमारा फ्लैटनेस ज़्यादा होने की वजह से हो रहा है। तो हम लोग फ्लैटनेस देखते हैं कितना रखना है। फ्लैटनेस ऊपर, फ्लैटनेस ऊपर है ना, फ्लैटनेस देखते हैं कितना रखना है। इतना मैं फ्लैट करना चाहता हूँ, हम्म, हम्म, नहीं इतना फ्लैट कर लेते हैं। और टेक्सचर वापस लेके आएंगे। आम, बहुत ज़्यादा टेक्सचर भी रिमूव नहीं करेंगे, हल्का सा इस पर काम करने वाले हैं हम लोग। हम्म, ये ठीक लग रहा है वैसे, मैं देखता हूँ। अब देखो ये नीचे वाला जो एरिया है ना, ये एरिया बहुत डिस्टर्ब कर रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करते हैं ना, इसको यहाँ से अपने Roto से हटा ही देते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या करें, मल्टी फ्रेम ऑन करके थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, तो एरिया वो वाला हमारा डिस्टर्ब नहीं होगा। एंड यहाँ भी थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। नाउ अब हमें उसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखो यहाँ का जो भी टेक्सचर था वो तो मेंटेन हो गया और ये काफी ज्यादा फ्लैट भी हो गया है, लेकिन ओवर एडिटिंग जैसा लग रहा है ना, तो हम लोग इसको थोड़ा सा वापस लेके आ जाते हैं टेक्सचर, बट ये ज़्यादा हो गया। वापस से मैं फ्लैटनेस बढ़ाता हूँ। हाँ अभी देखो काफ़ी सही लग रहा है। यहाँ पे जो भी डार्क स्पॉट्स थे ना वो काफ़ी ज़्यादा बाहर की तरफ आ गए हैं, तो फ्लैट जैसा हो गया है। अब वन टू कंपेयर करते हैं, हमारा वन यहाँ से कंपेयर कर लेते हैं, one two one two one two, देख रहे हो काफ़ी ज़्यादा फर्क आ चुका है अपने शॉट में। अब और भी एरियाज जो हैं पहले उनको कर लेते हैं, ऊपर वाला एरिया इसके बाद करते हैं, ठीक है ना। तो ये हमारा हो गया, इसका नाम दे देते हैं चिन, चिन स्मूथनेस। चलो चिन हो गया। अब ये ऊपर वाला एरिया जो होता है अपर लिप्स वाला, तो इसको मैं कंट्रोल सी करता हूँ, कंट्रोल भी करता हूँ, ठीक है। यहाँ से ऐसे कनेक्ट करते हैं। नाउ यहाँ से हम लोग टू करते हैं, इस वाले Roto में जो भी है उसको कर देते हैं डिलीट। आ, हमारा उस वाले Roto पे जाते हैं, यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं ये वाला जो कि अपर लिप लेयर है, कॉपी वापस से जे, और यहाँ से मैं पेस्ट कर देता हूँ इसमें, पेस्ट हो गया, ठीक है। अब ये मैंने काफ़ी टाइट रखा है, तो देखते हैं क्या सीन होता है। वन टू, तो ये नोज पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है, जो कि हमें नहीं चाहिए था। तो मैंने Roto ज़्यादा कर रखा है, तो मैं क्या करता हूँ, पहले तो ब्लर डिसेबल करके देखता हूँ क्या फ़र्क पड़ता है। अभी देखो ब्लर डिसेबल किया तो ऐसा हो रहा है। मैं ब्लर को ज़ीरो फिलहाल करता हूँ। अब धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ाते हैं। ओह शिट, मैं कहीं और से देख रहा हूँ। ब्लर डिसेबल है, ठीक है। अब ब्लर को धीरे धीरे ऐसे बढ़ाते हैं तो कितना हमें इफेक्ट चाहिए उस हिसाब से। अब देखो ये हमारा एरिया को डिस्टर्ब कर रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं और ब्लर बढ़ाता हूँ। अब मुझे चाहिए ना कि नहीं, ये थोड़ा सा Roto ना नीचे होना चाहिए, तो मैं मल्टी फ्रेम ऑन करता हूँ और किसी एक की फ्रेम पे जाके इसको थोड़ा नीचे कर लेता हूँ। अब देखो ये काफ़ी सही लग रहा है और इसमें थोड़ा बहुत फेदर दे देते हैं ऊपर में, ऐसे। यहाँ पे भी मैं थोड़ा सा फेदर यूज करूँगा। ये देखो ये भी काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट्स फ्लैट तो हो गया, बट मुझे कुछ उतना सही नहीं लग रहा, तो इसके वैल्यूज़ को अब चेंजेस करेंगे। फ्लैटनेस हो गया, टेक्सचर वापस कितना लाना है, ओ ये तो पूरा ही फ्लैट हो गया, ठीक है कोई बात नहीं। टेक्सचर इतना रहना चाहिए और फ्लैटनेस थोड़ा ही कम करता हूँ, एक मिनट, आ, इतना रहने देता हूँ, इतना ठीक है। और टेक्सचर इतना वन टू करते हैं, one two one two one two. ओहो टेक्सचर की थोड़ी कमी लग रही है, तो मैं थोड़ा सा और फ्लैट करके टेक्सचर और बढ़ा देता हूँ। हम्म, ये ठीक लग रहा है। अब ये सेपरेट सेपरेट ये जो टेक्सचर है इनको रिमूव करेंगे, लेकिन यहाँ पे देखो थोड़ा बहुत डिस्टर्ब मुझे लग रहा है ना, तो मुझे वो नहीं चाहिए। नहीं चाहिए तो मैं क्या करूँगा, मल्टी फ्रेम ऑन है ही, मैं इसको थोड़ा पीछे कर लेता हूँ और यहाँ पे सारा फॉल ऑफ से काम हो जाएगा। हम लोग यहाँ पे, अब मुझे थोड़ा ठीक लग रहा है, मैं इसको और भी पीछे कर लेता हूँ। ये थोड़ा बाहर जाएगा और ये भी थोड़ा बाहर जाएगा, ठीक है। तो अपर लिप पे हम ज़्यादा काम नहीं करते हैं। देखो ये लिप्स पे भी थोड़ा बहुत डिस्टर्ब कर रहा है ना, तो मैं क्या करता हूँ इन लिप्स के एरिया को भी थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। हाँ अब मुझे ठीक लग रहा है। यहाँ पे इस वाले एरिया पे हम लोग ज़्यादा कुछ काम नहीं करने वाले हैं, ठीक है। अब one two main main one two compare कर लेते हैं, ये हो गया, ठीक है, ये भी ठीक लग रहा है, दैट्स नॉट बैड. आगे बढ़ते हैं, इसका नाम देते हैं अपर लिप हाँ ठीक है, ये भी चलेगा, अपर लिप स्मूथनेस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, control C control V and ये जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से मैं इसमें का सारा Roto डिलीट करूँगा सबसे पहले, वापस से यहाँ पे जाऊँगा उस वाले Roto पे, यहाँ से मैं ये वाला Roto ले लेता हूँ। आई के एरिया को हम लोग सेपरेट देखेंगे ना, तो ठीक है, आई के एरिया को हम लोग नहीं देखते हैं, सिर्फ एस एल सी क्लियर लेते हैं। कॉपी।
अब ये तो हमारा हो गया। अब चेक कर लेते हैं वन टू करके, वन टू यहाँ पे देखो स्मूथनेस कितना चाहिए नहीं चाहिए उस हिसाब से। अभी देखो यहाँ पे मुझे ठीक ही लग रहा है वैसे, लेकिन फिर भी थोड़े बहुत चेंजेस कर लेते हैं। फ्लैटनेस, टेक्सचर, फ्लैट, देखो ज़्यादा फ्लैट करूँगा तो यहाँ पे इसके एज पे वो आ जाएगा, तो हम लोग ज़्यादा फ्लैट नहीं करेंगे, जितना ज़रूरत है उतना ही। और टेक्सचर थोड़ा कम कर लेते हैं। टेक्सचर ज़्यादा कम हो गया क्या? हम्म, पूरा टेक्सचर बढ़ेगा। हम्म, मुझे ये ठीक लग रहा है। अब देखो यहाँ से फाइनल करते हैं टू, यहाँ से करते हैं वन। अब वन टू पूरा इतना हमारा चेंजेस अभी आया है, ठीक है। तो ये जो भी एरिया था ना, हम लोगों ने यहाँ का एरिया, यहाँ का एरिया, इधर का एरिया, ये हमने पूरा फ्लैट कर लिया है। अब देखो कितना फर्क आ रहा है, एक बार कंपेयर करके देखते हैं, ठीक है। एक मैं एक और व्यूअर लेता हूँ, V I E W E R viewer, ठीक है। मैं इस व्यूअर को यहाँ से कनेक्ट कर देता हूँ, यहाँ से हम लोग इसको कर लेते हैं स्प्लिट, स्प्लिट वर्टिकल, ठीक है। और ये वाला व्यूअर हम लोग डाल देते हैं इसमें, और ये वाला व्यूअर तो हमारा यहाँ है ही। दोनों को फिट कर लेते हैं एफ यहाँ पे, और इसको भी फिट कर लेते हैं यहाँ पे। एंड now let's play. देखो तो ये इतना ज़्यादा फर्क आया है, यहाँ पे एज में थोड़ी बहुत तो कमी लग रही है। अभी और भी रिंकल्स हम लोग जब रिड्यूस करेंगे ना और भी कम लगे। अब देखो थोड़ा बहुत रेडनेस आ रहा है फेस पे, थोड़ा बहुत लाइट का कमी लग रहा है, तो वो सब हम लोग बाद में ऐड कर लेंगे। थोड़ा बहुत तो स्मूथ हो गया skin. अभी देखते हैं और आगे बढ़ते हैं, आगे थोड़ा बढ़ेंगे तो थोड़ा बहुत और भी चीज़ें कम करेंगे, चेंजेस करेंगे, तो देखते हैं क्या क्वालिटी आता है। और वैसे क्वालिटी तो आप लोग पहले ही वाले वीडियो में देख चुके हो, क्योंकि जब लाइक सब कुछ डन हो जाएगा, सब कुछ लाइक सब कुछ मैं इसमें कर लूँगा ना, तो सब कुछ को रेंडर करने के बाद वो पहले वाले वीडियो में ही उसका इनपुट और आउटपुट आपको दिखा दूंगा, तो पहले ही आप देख चुके होंगे कि क्या आउटपुट आया है, ठीक है। तो बस ऐसे ही देखते रहो Roto and Paint Academy YouTube channel. जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर दो। जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है और जो लोग मेरे वीडियोस देख रहे हो रेगुलर, हर वीडियो पे कमेंट करो यार, हंड्रेड व्यूज़ वन फिफ्टी व्यूज़ आते हैं, उतने अगर कमेंट्स आए तो मज़ा आ जाए, ठीक है। और लाइक लाइक भी बहुत ज़्यादा आता नहीं है, लाइक हंड्रेड मतलब हंड्रेड लाइक्स आने चाहिए कम से कम, पाँच छः सात ऐसे लाइक्स रहते हैं, तो यार लाइक्स भी कर दिया करो, क्या ही जाता है आपको, बस एक क्लिक तो करना है लाइक करने के लिए। और वही है, शेयर करो, कमेंट करो, लाइक करो, देखते रहो Roto and Paint YouTube channel. और कैसा लग रहा है ये मास्टर क्लास ये भी बता दो कमेंट करके। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.